आइए जानें डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के परिवार की संपूर्ण जानकारी और उनका इतिहास। आज की राजनीति में डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के वंशज के रूप में चर्चा की जा रही है। इसमें कभी-कभी प्रकाश उर्फ बाला साहेब आंबेडकर तो कभी आनंदराज और राजरत्न अंबेडकर की भी चर्चा होती है। आए दिन अंबेडकर के परिवार के अन्य लोग कभी न कभी सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन बहुत से लोग डॉक्टर Babasaheb Ambedkar की वंशावली के बारे में अभी भी नहीं जानते हैं। आज के इस वीडियो में हम Babasaheb Ambedkar के पूरे परिवार के बारे में जानने वाले हैं। डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के पिता का नाम मेजर रामजी मालोजी सकपाल था। अंबेडकर का मूल उपनाम सकपाल था और उनका जन्मस्थल कोंकण में रत्नागिरी जिले के मंडनगढ़ तालुका में अंबवाड़े गांव था। मेजर रामजी सकपाल सेना में सूबेदार थे। उनका विवाह सातारा के सूबेदार मेजर धर्मा रामनाथ मुरबाडकर की पुत्री भीमामाता से हुआ था। रामजी और भीमाबाई की कुल चौदह संतानें हुए थे, लेकिन उनमें से सात की कम उम्र में ही मौत हो गई थी। बालाराम रामजी और भीमाबाई की आठवीं संतान थे। नौवीं बेटी गंगाबाई, दसवीं रमाबाई, ग्यारहवीं आनंदराव और फिर बारहवीं मंजुला, तेरहवीं तुलसाबाई। रामजी सकपाल और भीमाबाई सकपाल की चौदहवीं सबसे छोटे संतान भीमराव रामजी सकपाल थे, अर्थात हमारे मसीहा डॉक्टर Babasaheb Ambedkar थे। अब देखते हैं सकपाल उपनाम आज अंबेडकर कैसे हो गया और डॉक्टर बाबा साहेब की पूरी वंशावली। बाबा साहेब का जन्म मध्य प्रदेश के महू गांव में हुआ था। रामजी सकपाल तब मध्य प्रदेश में सेना में थे। इसके बाद वे सातारा आ गए। डॉक्टर बाबा साहेब को सात नवंबर उन्नीस सौ को स्कूल में भर्ती कराया गया।
उस समय गांव के नाम से उपनाम लगाने की प्रथा थी। कृष्णजी केशव अंबेडकर के प्रिय छात्र भीमराव सकपाल थे। कृष्णाजी अंबेडकर ने अपना उपनाम बाबा साहेब के उपनाम के रूप में जोड़ा था। यह भी कहा जाता है कि उपनाम के कारण जाति विरोध समाज को जातिगत शब्दों का सामना करना पड़ता था। इसी कारण स्कूल में इनका नाम लिखवाते समय पिता रामजी ने सरनेम में सकपाल की जगह आंबडवेकर लिखाया। उस समय गांव के नाम से उपनाम लगाने की प्रथा थी, इसलिए गांव के नाम पर आंबडवेकर से आंबेडकर सरनेम लगाया गया और यही दिन से सकपाल घराना आंबेडकर के नाम से जानने लगा। आइए जानें बाबा साहेब के परपोटे राजरत्न आंबेडकर की ओर से सच्ची कहानी।
अंबेडकर नाम का कोई ब्राह्मण गुरुजी था ही नहीं। रामजी बाबा ने सोच समझकर इस गांव का नाम अपने आगे लगाया अंबड़वेकर, और सिर्फ ये नाम उच्चार करने में आड़ा टेढ़ा था। अंबड़वेकर आज भी जब मैं बोलता हूं तो ये एक लाइन में नहीं बोल पाता, तो इसलिए अंबड़वेकर को अंबेडकर कर दिया गया।
अब देखते हैं डॉक्टर Babasaheb Ambedkar की वंशावली। डॉक्टर बाबा साहेब ने भागीरथी भीकू धोत्रे से शादी की थी। शादी के बाद भागीरथी का नाम रमाई हुआ। बाबा साहेब और रमाबाई के कुल पांच बच्चे थे, जिनमें से चार की कम उम्र में ही मृत्यु हो गई थी। इनके नाम रमेश, गंगाधर, इंदु और राजरत्न थे। पांचवी संतान यशवंत उर्फ भैया साहेब अंबेडकर हैं। यशवंत अंबेडकर की पत्नी का नाम मीराबाई यशवंत अंबेडकर था और मीराबाई के कुल चार बच्चे हुए। इनमें तीन लड़के और एक लड़की है। पहले प्रकाश उर्फ बाला साहेब अंबेडकर, दूसरे रमाबाई, तीसरे भीमराव अंबेडकर और चौथे आनंदराज अंबेडकर है। आज यह पीढ़ी Babasaheb Ambedkar की तीसरी पीढ़ी के रूप में जानी जाती है। प्रकाश अंबेडकर, रमाई तेलतुमड़े, भीमराव अंबेडकर और आनंदराज अंबेडकर के दादाजी डॉक्टर Babasaheb Ambedkar है। डॉक्टर Babasaheb Ambedkar के पुत्र यशवंतराव है और यशवंतराव के बच्चे यानी बाबा साहेब की तीसरी पीढ़ी के बारे में विस्तृत जानकारी देखें। बाबा साहेब के चिरंजीव यशवंत ने बाबा साहेब के विचारों को आगे बढ़ाया। वे बौद्ध आंदोलन के कार्यकर्ता, विचारक और पदाधिकारी थे। वे भारतीय बौद्ध महासभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं।
जिसमें उन्हें चैत्य भूमि के जनक और महाराष्ट्र विधान परिषद के पूर्व सदस्य भी रह चुके हैं। यशवंत उर्फ भैया साहेब अंबेडकर का निधन 1977 में हो गया। उनकी पत्नी मीराबाई भी सामाजिक कार्यों में सक्रिय थी। यशवंतराव के बच्चे हैं प्रकाश अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर, आनंदराज अंबेडकर और बेटी रमाबाई अंबेडकर। इनमें प्रकाश उर्फ बाला साहेब अंबेडकर एक सक्रिय राजनेता के रूप में जाने जाते हैं। वे वंचित बहुजन आघाड़ी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। वे राज्यसभा और लोकसभा में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उनकी पत्नी का नाम अंजलि है। अंजलि एक अच्छे प्रोफेसर, सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता विचारों के रूप में जानी जाती है। सुजात प्रकाश अंबेडकर और अंजलि के इकलौते पुत्र है। यह बाबा साहेब अंबेडकर की चौथी पीढ़ी है। सुजात अंबेडकर ने पुणे के फर्ग्यूसन कॉलेज से राजनीति विज्ञान पूरा किया। उन्होंने एशियन जर्नलिज्म कॉलेज, चेन्नई से पत्रकारिता की पढ़ाई भी की है। साथ ही रॉयल होलोवे यूनिवर्सिटी, लंदन से इलेक्शन कैंपस डेमोक्रेसी में मास्टर डिग्री भी हासिल की है। उन्होंने अपने पिता की तरह अपनी राजनीतिक पहचान भी बनाई है। भीमराव उर्फ दादा साहेब अंबेडकर यशवंत उर्फ भैया साहब के दूसरे पुत्र हैं। भीमराव भारतीय बौद्ध महासभा धम्म संगठन के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष थे और समता सैनिक दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी है। उनकी पत्नी का नाम दर्शना अंबेडकर है। भीमराव और दर्शना अंबेडकर की इकलौती बेटी कृतिका है। अब मुंबई में उच्च शिक्षा प्राप्त कर रही हैं। भैया साहेब अंबेडकर के तीसरे बेटे का नाम आनंदराज आंबेडकर है। आनंदराज अंबेडकर रिपब्लिकन सेना राजनीतिक दल के अध्यक्ष हैं। उनकी भी एक स्वतंत्र राजनीतिक पहचान है। सामाजिक राजनीतिक मुद्दों पर वह लगातार चर्चा में रहते हैं। आनंदराज अंबेडकर की पत्नी का नाम मनीषा है। आनंदराज और मनीषा के साहिल और अमन नाम के दो बच्चे हैं। साहिल भी बाबा साहेब की तरह विदेश में पर्ड्यू यूनिवर्सिटी यूनाइटेड स्टेट में सिविल इंजीनियरिंग मास्टर्स डिग्री कर रहे हैं। अब यशवंतराव की बेटी रमाबाई के बारे में जानते हैं।
शादी के बाद उनकी पहचान रमाबाई तेलतुम्बड़े के नाम से जाने जाते हैं। वह प्रसिद्ध लेखक, बौद्धिक और मानवाधिकार कार्यकर्ता आनंद तेलतुम्बड़े की पत्नी है। वह एक विचारक के रूप में रमाबाई तेलतुम्बड़े को स्वतंत्र विचार के रूप में भी जाना जाता है। रमाबाई और आनंद तेलतुम्बड़े की दो बेटियां प्राची और रश्मि हैं। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर के भाई आनंदराव के बेटे मुकुंदराव अंबेडकर की पीढ़ी ने भी अपनी स्वतंत्र पहचान बनाई है। मुकुंदराव अंबेडकर को अशोक, दिलीप, विद्याताई और सुजाताबाई ऐसे चार बच्चे हैं। अब अशोक अंबेडकर को देखते हैं। अशोक अंबेडकर के बेटे संदेश और राजरत्न अंबेडकर हैं। इनमें से राजरत्न अंबेडकर भी राजनीति में सक्रिय हैं। राजरत्न अंबेडकर भारतीय बौद्ध महासभा के अध्यक्ष हैं और इसके माध्यम से बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार का कार्य करते हैं। राजरत्न आंबेडकर ने बाबा साहेब के विचार पूरे देश विदेश में पहुंचा रहे हैं और दलित समाज को न्याय, अधिकार और विकास हेतु बहुत बड़ा समाज कार्य कर रहे हैं। तो यह था डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का वंश विस्तार। उनके बाद की चौथी पीढ़ी ने भी सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक क्षेत्रों में दलित समाज को न्याय और अधिकार दिलाने, देश सेवा में महत्वपूर्ण योगदान दिया है और आगे भी देते रहेंगे। हम सब भारतीयों की तरफ से डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर और उनकी नई पीढ़ी को शत शत प्रणाम। जय भीम। नमो बुद्धाय। इस तरह के और जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए Jay Bhim Jay Bharat चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। Please like, share and subscribe video.